दोस्तों आज हम बनाएंगे बिना चीनी, बिना चाशनी, बिना मावा के हलवाई से भी ज़्यादा टेस्टी मुंह में घुलने वाली बेसन की बर्फ़ी। इस बेसन की बर्फ़ी की खास बात यह है कि आप इसको ज़्यादा मात्रा में बनाकर बिना फ्रिज भी लंबे टाइम तक स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। इस तरीके से बेसन की बर्फ़ी बनाना इतना आसान है कि जिनको खाना बनाना बिल्कुल भी नहीं आता वो मेरी इस वीडियो को देखकर बेसन की बर्फ़ी बनाएंगे तो पहली बार में ही उनकी बर्फ़ी बिल्कुल परफेक्ट और हलवाई से भी ज़्यादा सॉफ्ट सॉफ्ट और टेस्टी बनेगी, क्योंकि हम ये बर्फ़ी बिना चाशनी के बनाएंगे। नमस्ते दोस्तों, स्वागत है आपका Rao Manju Kitchen में। तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं। बेसन की बर्फ़ी बनाने के लिए लेंगे दो कप बेसन। ये वज़न में दो सौ पचास ग्राम है। बेसन आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी ले सकते हैं, जितनी आपको बर्फ़ी बनानी हो। बेसन को अब छलनी से छान लेंगे। आप यदि बेसन को नहीं छानना चाहते हैं तो कोई बात नहीं, बेसन को बिना छाने भी इसकी बर्फ़ी बना सकते हैं। मैं तो बेसन को इसलिए छान रही हूँ ताकि जो बेसन में छोटी छोटी बेसन की डली सी बन जाती है ना, वो ख़त्म हो जाए। बर्फ़ी बनाने के लिए बेसन मोटा या बारीक कैसा भी ले सकते हैं। इस तरीके से बेसन की बर्फ़ी बनाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। हमने बारीक वाला बेसन लिया है तो इसमें चोकर बिल्कुल भी नहीं निकला है। ये देखिए, अब बेसन में बेसन की एक भी डली नहीं है, यानी कि जो बेसन की छोटी छोटी गांठें बन जाती है ना, वो छलनी से छानने से सारी ख़त्म हो गई। अब इस बेसन को उठाकर कढ़ाई में डाल देंगे। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखकर बेसन को ड्राई रोस्ट ही करेंगे। बेसन को लगातार चम्मच से चलाना है ताकि बेसन जले नहीं, और गैस को मीडियम फ्लेम पर रखकर ही बेसन को भूनना है, क्योंकि यदि गैस को हाई फ्लेम पर रखकर बेसन को भूनेंगे तो बेसन ऊपर ऊपर से पक जाएगा और अंदर से हल्का सा कच्चा रह जाएगा। तो बेसन भूनते टाइम इस बात का ध्यान ज़रूर रखना है। वैसे भी इस बर्फ़ी को बनाने के लिए सिर्फ बेसन भूनने में ही थोड़ा टाइम लगेगा। बेसन को भूनने के बाद तो ये बर्फ़ी फटाफट से तैयार हो जाएगी। दोस्तों आप लोगों से छोटी सी रिक्वेस्ट है, आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। और यदि आपने मेरे चैनल को पहले से ही सब्सक्राइब कर रखा है तो आपका तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद। गैस को मीडियम फ्लेम पर रखकर बेसन को दस से बारह मिनट के करीब हो गए भूनते हुए। बेसन का कलर भी चेंज हो गया और बेसन में से भुनने की खुशबू भी आ रही है, तो इसका मतलब है कि बेसन अच्छे से भुन गया। तो अब इसमें डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। देसी घी की जगह आप तेल या डालडा घी भी ले सकते हैं। बेसन में घी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है। घी को बेसन में अच्छे से मिला देंगे और बेसन को थोड़ा सा और भून लेंगे।
इस बेसन को तो हमने पहले से ही अच्छे से भून लिया था, लेकिन देसी घी डालने के बाद बेसन को हमने दो से ढाई मिनट और पकाया है। ये देखिए, घी डालने के बाद बेसन का कलर कितना अच्छा हो गया है और बेसन भी थोड़ा और अच्छे से भुन गया। तो अब गैस को बंद कर देंगे और इसको थाली में निकाल लेंगे। इस भुने हुए बेसन को अब साइड में रख देंगे और अब कढ़ाई में डालेंगे दो बड़े चम्मच देसी घी। घी को अच्छे से गर्म कर लेंगे। घी जब अच्छे से गर्म हो जाएगा तो अब इसमें डालेंगे दो कप गुड़। मैंने इस तरह का गुड़ लिया है और गुड़ को बिल्कुल बारीक बारीक काट लिया। ये वजन में दो सौ पचास ग्राम है। बेसन हमने दो सौ पचास ग्राम लिया है तो गुड़ भी दो सौ पचास ग्राम ही लेंगे। अब गुड़ को घी में अच्छे से मिला देंगे। गैस की फ्लेम को मीडियम पर रखेंगे और गुड़ को लगातार चम्मच से चलाते रहेंगे। दो सौ पचास ग्राम बेसन के लिए जो हमने ये दो सौ पचास ग्राम गुड़ लिया है वो बिल्कुल परफेक्ट है, लेकिन आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग गुड़ कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। गुड़ को बहुत ज़्यादा नहीं पकाना है। गुड़ जब अच्छे से पिघल जाएगा तभी तक गुड़ को गर्म करना है। गुड़ को यदि बहुत ज़्यादा पका देंगे तो ये बेसन की बर्फ़ी सॉफ्ट नहीं बनेगी, बहुत हार्ड हो जाएगी। ये देखिए, थोड़ी देर में ही गुड़ अच्छे से पिघल गया। तो अब गैस को बंद कर देंगे और अब इसमें ये बेसन डालेंगे जो हमने भून कर रखा है और साथ में डालेंगे छः से सात इलायची को कूटकर। बेसन की बर्फ़ी में थोड़ी सी इलायची को कूट कर डालेंगे तो ताज़ा कुटी हुई इलायची का बर्फ़ी में बहुत अच्छा टेस्ट आएगा। अब इनको अच्छे से मिला देंगे। मैं आपको दोबारा से बता रही हूँ कि हमने गैस को जला नहीं रखा है। आप गैस को नहीं जलाएंगे, बिना गैस जलाई इन सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स करेंगे। इस बर्फ़ी के मिक्सचर में वैसे तो कुछ भी डालने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन आप ये चाहते हैं कि हमारी बर्फ़ी सूखी सूखी नहीं बने तो आप इसमें एक बड़ा चम्मच पानी डाल देंगे। इसमें पानी की जगह दो बड़े चम्मच देसी घी भी डाल सकते हैं। इसमें आप यदि पानी बिल्कुल भी नहीं डालेंगे तो सर्दी के मौसम में आप इस बेसन की बर्फ़ी को बिना फ्रिज के भी एक महीना स्टोर करके रख सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। और एयर टाइट कंटेनर में डालकर फ्रिज में रख देंगे तो आप इनको तीन से चार महीने तक भी खा सकते हैं। लेकिन हमने इसमें एक चम्मच पानी डाला है तो सर्दी में बिना फ्रिज में रखे आप इनको दस से पंद्रह दिन तक भी खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। और फ्रिज में रखकर तो आप इनको भी डेढ़ से दो महीने तक खा सकते हैं, ये ख़राब नहीं होगी। लेकिन इसमें पानी बहुत ज़्यादा भी नहीं डालना है, क्योंकि यदि इसमें पानी ज़्यादा डाल देंगे तो इसमें बर्फ़ी का टेस्ट नहीं आएगा। ये मिक्सचर ऐसा लगेगा जैसे बेसन का हलवा बनाया हो। आप इसमें अपनी पसंद के ड्राई फ्रूट्स भी डाल सकते हैं। सारी चीज़ें गुड़ में जब अच्छे से मिक्स हो जाएगी तो अब इसको घी लगी हुई थाली या प्लेट में निकाल लेंगे।
इसको चम्मच से प्लेन कर देंगे। बाज़ार से आप देसी घी की बेसन की बर्फ़ी खरीद कर लाएंगे तो बहुत ज़्यादा महंगी मिलेगी और वो भी चीनी की चाशनी से बनी हुई। लेकिन आप घर में ही सस्ते में बिना चीनी बिना चाशनी के गुड़ वाली हेल्दी टेस्टी मुंह में घुलने वाली बेसन की बर्फ़ी बना सकते हैं, वो भी बहुत ही आसान तरीके से। अब इसके ऊपर थोड़े से बारीक कटे हुए बादाम और पिस्ता डाल देंगे ताकि हमारी बर्फ़ी दिखने में और भी अच्छी लगे। इनको चम्मच से दबा देंगे ताकि ये इसके ऊपर अच्छे से चिपक जाए। ये गर्म है तो इसमें चाकू से अभी मैं कट लगा देती हूँ ताकि बाद में हमें कोई दिक्कत नहीं हो। ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी तो भी इसको काटने में कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन इसको थाली में से मैं अभी नहीं निकालूंगी, जब ये अच्छे से ठंडी हो जाएगी तभी बर्फ़ी को थाली में से निकालेंगे। ये देखिए डेढ़ से दो घंटे में ये अच्छे से ठंडी हो गई। तो अब इनके ऊपर एक बार फिर से चाकू से कट लगाएंगे ताकि थाली में से बर्फ़ी को निकालने में कोई दिक्कत नहीं हो। एक बार आप इस तरीके से बेसन की बर्फ़ी बनाकर ज़रूर देखना, ये वाकई में बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है। ये लीजिए, अब हमारी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी मुंह में घुलने वाली बिना चीनी बिना चाशनी बिना मावा की बेसन की बर्फ़ी तैयार है। आपको ये बेसन की बर्फ़ी बनाने का तरीका ज़रा सा भी पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर करना। वीडियो को लाइक और शेयर भी करना अपने दोस्तों में। मुझे अपना कीमती समय देने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।